तो कैसे हैं आप लोग तो आज हम लोग बेसिकली ग्लोबल मार्केट के बारे हम समझेंगा इस ग्लोबल मार्केट में हम लोग सिंपली SGX, Nifty and Dow Jones and US Market को समझेंगे ठीक है इससे काई हम लोग क्या है ना इससे हम लोग मार्केट में क्या होने वाला है उसके चांसे बढ़ जाते हैं यह एक तरह से कंफरमेशा में मिल जाता है गाइस and SGX, Nifty और Dow Jones का उपयोग हम में बेसिकली sentiment की तरह यूज करता हूं और यह sentimental indicator ही होता है क्योंकि ग्लोबल मार्केट में क्या चला है हम लोग उसको प्रिफर्फर जब करेंगे तो हम लोग के चांसे बढ़ जाते हैं ठीक है हम लोग उसको समझेंगे एंड यह वीडियो बहुत ही important होने वाली है तो इस वीडियो का पूरा देखना एंड अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe करना ना इस पर मैं नहीं ट्रेडर्स के लिए तो इसकी टाइमिंग थोड़ी समझने पड़े कि हम लोगों को तो टाइमिंग को थोड़ा ध्यान देते हैं धेकर S.J. Nifty दो सेसर में चलता है ठीक है हम एंडिया का टाइम के नहीं साफ्ट से बता देता हूं इंडिया टाइमिंग को मैं इंडिया टाइमिंग के साफ सर बता देता हूं इसको ठीके निप्टी का पहला सेसन जो चलता है वो चलता है आपका शारे 6 बजे 6.30 अ.m. से लेकर आपका चलता है वो 3.40 p.m. तक गाईज ठीक है यह इसका पहला सेसन चलता है इसका सेकेंड सेसन कब चलता है इसका सेकेंड सेसन चलता है 4.10 p.m. से लेकर आपका 12.15 तक ठीक है रात के तो देखें यह होता है तो मैं टाइमिंग क्यों बता रहा हूँ क्योंकि हम लोग की मार्केट जो उपन होती है वह होती है 9 बज़े से लेकर 3.30 तक ठीक है इसमें 15 मेट का प्री उपनिंग सेसन रहता है तो उससे हम लोग बात नहीं करेंगे तो देखें एजे निफ्टी यही कारण होता है कि हम लो हम लोग समझेंगे पहले तो एजे निफ्टी का इतना यूज होता है अब एजे निफ्टी का हम लोग अपने टेड में कैसे यूज करें वह मैं बता रहा हूँ अगर आप यूज कर रहे हैं तो आपको मार्केट मार्केट में प्री ओपिनिंग सेसन के पहले ही पता चलाए मार्के मार्केट केदर open होगा हूँ कैसे मैं बता रहे हूँ जब आप मार्केट open कर आओ जब भी आप मार्केट मतलब जैसे कि आप टेड लेने जा रहे हो ठीक है तो बेसे कि बात है कि 9 Все के 15 में पारल ही जो भी साय डायएं त्रेडिंग उसमें आप कर सकते हैं लेकिन देखिए जैसे कि मैं बता रहा हूं मार्केट में आप लोग एजे निप्टी कब देखोगे एजे निप्टी आप लोग आग 45 या 8.50 एम सुबह देख लोगे मैं बता रहा हूं इससे आपको फायदा का है इसका इसका उस किसे करत है देखिए मार्केट अगर आप स्टार्टिंग में देख रहे हैं जैसे लाइक 6 बज़े 7 बज़े कभी भी देख रहे हो तो आपको एक आईडिया लग जाता है कि मार्केट में आज क्या होगा मार्केट आज ऊपर जागा कि नीचे जागा अगर एजे निप्टी पॉजि इसलिए कर सकते हैं कि मार्केट के स्टार्ट होने कर पहले पता चाहता है प्री उपनिंग सेसंग के पहले कि मार्केट किसर जाएगा ठीक है तो इसे कैसे देख सकते हैं वह भी मैं बता आगा था हूँ सिंपल यह आप लोग एसजी एक निफ्टी को करोगे तो सब्मृूइंस होता ठीक है यू-इस मार्केट टाइमिंग क्या होती है कि हम लोग सो रहें जब हम लोग की सोने का ठैम अतली है फिर हम लोग वह सकते हम लोग की क्यम मार्केट बंद रहती है ठीक है डि आग पीम से रात के धाई बजे तक ठीक है यह यूएस मार्केट के टाइमिंग है तो अब देखिए अब इसका हम यूज क्या होता है जैसे कि हम लोग की आज टेडिंग मान लिजी आज 20 अक्टूबर है ठीक है तो अब क्या होगा हम लोग के टेडिंग सेजन खतम हो तो जब भी हम लोग टेड करेंगे अब मैं बतारहूं को इसका कैसे यूज करते हैं हम लोग के टेडिंग में यूज क्या हे मैं उसको सम् cour Мар रहा हूं क्या है ठीकैए अर डेटा पंट देखेंगेंगे तो हम लोग को अगर मान लीजिए selling selling की opportunity दीख रही है ठीक है एंड same day अगर US में Dow Jones भी negative है तो हम लोग को एक तरह से confidence ठीक है confidence या एक तरह से बोले कि confirmation globally confirmation भी मिल जाता है कि हाँ आज हम लोग selling करेंगे तो बेनिफिट कर सकते हैं तो इस तरह से हम लोग इसको यूज करते हैं अगर most of the time क्या होता है 60% of the time यह होता है कि अगर Dow Jones डाउन है तो हम लोगों को market उपर जाने के chances बहुत कम रहते हैं ठीक है तो यह पुरी तर से बात सकते नहीं है मैं बता रहा हूं पहली बात यह 60% of the time होता है लेकिन इसका हम लोग यूज करते हैं इसका यूज हम लोग तब करते हैं दाउन भी नीचे है ठीक है तो हम लोग सेलिंग के साइट प्रेफर करने में जारे सुटेबल होता है अगर अगर गूगल पर ही कर दो आप लोग डाउन्स आप यह तो यूज मार्केट आप सच कर देना ठीक है गलोबर मार्केट मनी कंट्रोल कर दोगे आप थो सारे जितना भी मार्केट होंगे गलोबली क्या चल दाए वो सब आपको ही आप यहां आके देख सकते हैं तो देखिए यह एक सिंपल वे था एंड सिंपल सेटप था एंड सिंपल माली जी इसको मैं तरटा सेबल लेंड़ा पॉइंट थे जिसको अगर हम लोग अपने ट्रेडिंग स्टाइल में इंक्लूड करेंगे तो जाहिस सी बात है कि हम लोग हम लोग का चांसे बढ़ते हैं ठीक है क्यों मार्केर मेंने पसंद कुछ भी नहीं होता हम लोग को हाई प्रोफिविल्टी वाले चीज़े करने पड़ते हैं लेने पड़ते हैं लेने पड़ते हैं मैं सेंटिमेंट इंडिकर्टर को यूज करता हूँ जैसे लाइक PCR हो गय इंड पहले इन सब सीधों को देखें गाईज देखिए मेरी बात या किसी और की बात को आप सीधिस सुनकर अप्लाई मत कर देना ठीक है आप पहले देखो कि जो मैं बोल ला हूँ हो वाकी में हो रहा है कि नहीं हो रहा है जो आप प्रेक्टिकली करने लगोगे गाईज त इसे नहीं है लेकिन उसको समझने के लिए बहुत दैना पड़ता लगाना पड़ता है ये ल closing more strax marketing में फिरन ये पता चल जाता है कि मार्केट किधर ओपेन होगा ठीक है अगर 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 मतलब यह था कि अगर हम लोग से से लिंग के साइड बनाने वाले हैं और अगर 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 हम लोग बाइंग साइड ही प्रिफर कर रहे हैं तो वह ट्रेड लेने में लेने में confidence थोड़ा बढ़ जाता है probability बढ़ जाती है ठीक है तो वीडियो कैसे लगा जरूर बताना और चैनल को subscribe कर लेना ठीक है मिलते हैं फिर वीडियो में